सराइपाली विदानसवा चुनाओं में त्रिकूनी संगर्ष होने जा रहा है पहले जहां भाजपा और कॉंग्रेस पार्टी का प्रत्याशियों के बीच मुकाबला था तो इसी दोरान कॉंग्रेस विदाय किस्मत लाल नंद ने कॉंग्रेस पार्टी से इस्तफा दे कर जनता कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है वहीं जोगी जनता कॉंग्रेस ने भी उन्हें सराइपाली से अपना अधिकरत प्रत्याशी घोशित कर दिया है जोगी जंता कॉंग्रेस से सराइपाली विदान सबा का अधिकरत प्रत्याशी गोशित होने के बाद किस्मत लाल नंद ने प्रेस वार्था आजित कर बताया कि कॉंग्रेस पार्टी ने उन्हें टिकेट ना देकर किसी नए प्रत्याशी को टिकेट दिया है जिसको लेकर उन्होंने जनता कॉंग्रेस से चुनाव लड़ने का निड़ने लिया है और वह एक बार फिर सराइपाली विदानसाबा की जनता की सेवा के लिए जीत कर आएंगे अगर सराइपाली से एक सड़क है जो तोरे सी हमें आके निगलता है और इस प्रकार से सारा सड़क फूल पुलिया जो 15 साल तक नहीं बना था वो मैंने बनवाया मुझे ऐसा लगता था कि मैंने चेत्र का बहुत निकास किया आज भावरपूर में भावरपूर सराइपाली से जो 40 किलोमेटर बच्चे जो साजा पाली के हैं वो यहां पे कॉलेज इसकूल आते थे मैं उसमें भावरपूर में एक कॉलेज खुलवाया स्वामय आत्मानान इंगली स्मेडियम खुलवाया और यह सभी चीजों को देखते में मुझे ऐसा लगता था कि 2023 में कांग्रेस पार्टी एक बार फिर से मुझे को प्रत्यासी बनाए जैसे ही दूसरे को प्रत्यासी बनाया तो मेरे सारे समर्थक सभी मायूस हो गए और वो हमारे जो मेरे को जो पांस साल तक जो मैंने जंसंपर के दवरान जो मैंने आत्मी बनाया है उन लोगों के भावनाव को रखने के लिए ही मैंने दूबारा चुनाओ लड़ने का संकल्प किया